स्टीवर्मा सॉलुशन चप्रेटर ट्रेंटेश्स लोज अफ थेमोडेनमिक क्वेशन निबर टेन केकुलेट दे हीट एप्जर्ब बाइस इस्टम इन गोईंग थूर साइकलिक प्रोसेश वन फिगर ओके तो अपने पास वी पी डियाग्राम कीवान है और यह साइकलिक प् तो अपना चेंज इन इंटर आय lazy क्या होगा जीरो होगा क्योंकि इनेशल पोशिशन और फाइनल पॉशिशन सेंव है пр entrance करता नहीं तो नहिए crystal होगा अब यहां पर वर्क दण к्या एगा देखहो A B C D A यह पात अपन फोलु करे एक लोग वाइस एक आचा हूभो तो क्लो को यानि यह वाला पूरा area यह वाला पूरा area मेरा work done है, the same thing work done क्या है यह यह नेगरिटिव क्योंकि आपका volume क्या हूई decrease हुआ है थो work done negative फिस कर धो चाते हो तो आपका यह वाला area हो देखो आपका final region review volume बढ़ रहा है तो 7 वाने पॉर्थ यह वाला वर्क का आपका नेगेटिव है तो सरकल का वर्क क्या हो गया नेगेटिव तो अपने जो वर्क आएगा वो नेगेटिव आएगा और क्या होता है आपका वर्क क्या होता है एरिया अंडर का हो तो इस कर्व के अंडर जो एरिया है वो आपका वर्क होगा और एरिया कितना होता है यह circle है तो pi r square होगा right okay circle किसका form है ellipse का form है तो अपन यह लिख सकते है area is equal to minus major axis into minor axis यह लिख सकते है okay यहाँ पर मैं ऐसा क्यों लिख रहा हूँ r को दो बा लिख रहा हूँ और मैं क्या करा हूँ r into r लिख रहा हूँ यह क्या करो minus pi r into r okay ऐसा क्यों कर रहा हूँ क्योंकि एक r में उक्को pressure का लेना है और एक r में उक्को volume का लेना है okay तो यहाँ पर pi की value 3.14 okay r आपका radius लेना है किसके लिए pressure का अगर मैं radius लूँ तो diameter है मेरा 300-200 क्या है diameter 300-300-100 क्या है diameter और divided by 2 करेंगे तो radius आजाएगा और यह किल्म पासकल यह 10 की पावर 3 आजाएगा ओके नेक्स्ट यहाँ पर diameter क्या आएगा 300-100 और divided by 2 करेंगे तो radius आजाएगा और यह के cc है तो 10 की पावर minus 6 करेंगे तो मेटर क्यों आजाएगा okay तो इसको solve करेंगे तो अपने पास क्या यह आजाएगा यह आजाएगा अपने पास work done इसको solve करेंगा तो work done आएगा 31.4 Joule यह आपके पास work done आगे ओके अब हमें first law से पता है कि heat supplied is equal to क्या होता है internal energy plus work done ओके यहाँ पर internal energy zero है तो work done heat supplied किसके एक्वल हो जाएगा work done के एक्वल हो जाएगा ओके तो यहाँ पर work done कितना माइनस three 31.4 जूल तो आपका heat absorb कितना एगा माइनस 31.4 जूल अब माइनस का मतलब heat absorb नहीं हुआ हीट reject हुआ है ठीक है बाकि यहाँ पर हमें पूछ रहा है heat absorb कितना है तो हम माइनस के साथ बोलेंगे पीछे answer plus 31.4 दे रहा है maybe मेरा गलस हो सकता है या फिर वो गलस हो सकता है पर मेरा coding यहाँ पर heat reject होगा कितना 31.4 जूल या फिर absorb बोलते हुआ तो माइनस लगाना पड़ेगा